नमस्कार साथी डॉक्टर उमंग खरना हुमियोपेटिक लेनी के इस प्रोग्राम में आपका स्वागत है साथियों आज हम आपको ऐसा जादूई स्किन टोनर बताएंगे जो आपकी स्किन को टाइट करके सारी जूरियों को खतम करने में बहुत मदद करेगा बाली वुट की मसूर अदाकारा एश्वरिया राईजी भी सनुस्के को करती हैं ऐसा उनका एक आडिकल हमारे हाथ लग गया जब उन्होंने फैमिना मेगजीन में इस बात को बताया जब उन्होंने फैमिना मेकजीर में इस बात को बताया और हमको ये मालूम पड़ी तो मेरा प्रयास है आप तक भी यहाँ बात पहुँच जाए कैसे मसूर अदकारा मसूर बालीवोड हिरोईंस और मसूर हलीवोड हिरोईंस अपनी स्कीन को इत्ता फ्लॉलेस रखती है एक तो मेकप उनको फ्लॉलेस रखता है और कुछ ऐसी अदकारा है जिनकी नेच्वल ब्यूटी भी होती है तो मेकप के पार्ट को हम लोग हटा देते हैं और नेच्वल ब्यूटी वाली अदकाराओं की बात करते हैं जिन्हों ने इस आर्टिकल को लिखा है फैमिना मैगजीन में और इसको जो है वहाँ इस्तमाल करती हैं ऐसा उन्होंने बताया है तो क्योंकि अपने सामने रोल मॉडल भी मौझूद है उस नुस्के का ब्रांड मौझूद है वहाँ नुस्का मौझूद है तो क्यों ना आप भी इसका लाब लीजे क्यों ना आप भी अपने चेरे की जुरियों को खतम करिए क्यों ना आप भी cherry को skin को tone करके skin को flawless और चिकना बनाईए हम आपको बताते हैं इसा नुस्का जो एक रुपई की लागत का नुस्का है सिर्फ आधा गंटा आपको बनाने में लगेगा उसमें भी किवल 10 मिनिट आपको बनाने में लगेंगे और आप इसको इस्तमाल कर सकते हैं दो हक्ते तक और वहाँ आपकी skin को चमका देगा skin को tone करके tight कर देगा चलते हैं साथियों सफर पे जिस पे आपको बताते हैं वहाँ नुस्का जो आपको मेंगे chemical से बचाएगा मेंगे filler से बचाएगा जो आप अपनी skin पे लगाते हैं एक तरह से कोई डिवाल होती है जब उसमें गड़ा होता है तो हम लोग protein लगा के उस गड़े को भर देते हैं इसी तरह आपको भी अपनी skin पे वो protein लगा के गड़ों को भरना पड़ता है और जोडियों को भरना पड़ता है, खतम करना पड़ता है समाज में अच्छा दिखने की खातिर आकरसंड का केंडर बने खातिर लेकिन अब जब आपको यहादबूत नुस्का मालूम पड़ जाएगा तो आपको वहाँ protein नहीं लगानी पड़ेगी जो आप दिवालों पे भी लगाते हैं और उसी फार्मेट की कुछ chemical वाइज उससे बेतर होगी वो आप अपने चेरे पे लगाते हैं उससे आप बचेंगे उन filler से घा तक बचेंगे बहुत असान नुस्का है पेश है आपके सामने साथियों यहाँ नुस्का आपको साथियों कुछ नहीं करना है आपको आदा कप चावल लेने हैं राइस लेना है इसको आपको तीन बार अच्छे से धो लेना है क्योंकि आपको फेस पे लगाना है तो इसको अच्छे से आप धो लीजे तीन बार अलग-अलग पानी से आपको धो लेना है उसके बाद किसी काच के बरतन में आपको तीन कप पानी डालना है उस तीन कप पानी में आपको यहां जो आधा कप चावल है इसको डाल देना है अब इस पूरे उसको जार को आपको ढख के धूप में रख देना है आदे घंटे के लिए 25 मिनिट से आदे घंटे के लिए उसके बाद आपको इसको वापस ले आना है कुछ उबालना वगएरा कुछ नहीं है बॉयल ओयल नहीं करना है इसको आपको वापस अपने टेबिल पे ले आना है और आपको इसको किसी सूती कपड़े से एक तीसरे काच के भरतन में छाल लेना है उसको जो है, वो saturate कर लेना है और उसके बाद आपका rice water तियार हो गया वो rice water जो एस्वर्या राय जी भी अपने पर इस्तमाल करती रही है वो rice water जो आप भी अपने पर इस्तमाल कर सकते हैं जो तमाम खुब सूरत और महिलाओं ने इतिहास में apply करा है आप इसको चेरे पे उसको लें, आप उस पानी को लें और आप अपने चेरे पे इसको 10 मिनिट लगा लें कोई एक कॉटन ले, कॉटन से आप उस राइस वाटर को आप 10 मिनिट अपने चेरे पे लगा लें apply कर लें 10 मिट उसको छोड़ दें उसके बाद आप अपने चेरे को धोलें ऐसा आप रोच तीन महीने तक करें आप देखेंगे कि आपकी स्किन सौ परसेंट टोन हो जाएगी वैसी स्किन हो जाएगी जैसे स्किन की आपको किसी की पोस्टर देखके अदाकारा के स्वाइश हो इस राइस वाटर से आपकी स्किन वैसी ही होगी एक सातियों यहां पर बात और आती कि आखिर यह नुसका क्यों काम करेगा यह नुसका सातियों इसलिए काम करेगा क्योंकि इसमें आइनोसाइटॉल, फाइटिक असेड, विटामिन A, ट्राइग्लिसराइट, लाइपो प् इस प्रिप्रेशन को सातियों आप दो हपते तक फ्रीज में रख सकते हैं यहां दो हपते तक आप एक बार का बनाया प्रिप्रेशन दो हपते तक आपके काम आ सकता है आप इसको करें सातियों और हमको बताएं कमेंट पोर्शन में कि आपको इससे लाब मिला कि नहीं मिला तक इस समाज के अने लोग भी इसको जान पाए अगर आपके मन में कोई query हो साथियो तो आप YouTube, Notification या WhatsApp पर अपनी query लिख सकते हैं हम कोशिश करेंगे आपको आपकी बात का जवाब दे पाए बहुत लोग साथियो क्या करते हैं? इसको ferment भी कर देते हैं इस rice water को ferment कर देते हैं इसमें खमीर आ जाता है और लोग बताते हैं और और फायदा करता है और फिर इसमें rice flow डाल लेते हैं rice का आटा भी डाल लेते हैं तो बहुत लोग ऐसा भी करते हैं तो अगर आपको ferment करना है rice water को तो आप इसको 24 घंटे के लिए यहीं छोड़ दें, खुला छोड़ दें इसके बाद यह थोड़ा सा खटा हो जाएगा तो वो फर्मेंट हो जाएगा, आप उसको भी लगा सकते हैं कुछ लोग कहते हैं और इसका रिजर्ट भी बहुत अच्छा है बिरहाल जो ठींग बात यह वो यह है कि राइस वाटर आपकी स्किन को टोन करता है और बहुत अच्छा टोन करता है और आपको बिल्कुल फ्लॉलेस बनाता है साथियों अगर आपको यहाँ बात अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा आपने चैनल को आपने सब्स्राइब करा होगा, आने लोगों से सब्स्राइब कराईएगा और बेल आइकन को क्लिक करके सबसे पहले हमारा सबसे नया वीडियो योही प्राप्त करते रहिएगा आपका साथ यो इत्ती रेर हमाई साथ रहने के लिए हमारी बात को भरूसे से सुनने के लिए बहुत-बहुत सादुवाद, बहुत-बहुत धन्यवाद कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो